C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वरपस्तुत है कक्षा पांच की पाठ्य पुस्तक हमारे आसपास का पाठ तीन चखने से पचने तक प्रेश्ट बाईस स्वाद ही स्वाद जुम्पा रसोई में गई और मा से लिपटकर बोली मा मैंने ही खाऊंगी कड़वे करे ले तो तुम गुड रोटी ही दे दो मा ने हासते हुए कहा कितना मीठा खाऊंगी सुभा भी तो तुमने चीनी वाली रोटी खाई थी तुम बोर नहीं होती एक ही तरह के स्वाद की चीज़े खाकर जुम्पा को चिढ़ाते हुए कहा जुम्पा तपाक से बोली तुम बोर होती हो क्या इमली चाटते चाटते जरूर नाम सुनते ही तुम्हारे मुँमे पानी आ गया होगा जुलन बोली मैं मीठा भी खाती हूँ नमकीन भी हाँ घट्टी इमली मुझे बहुत ही पसंद है पर मैं करेला भी खा लेती हूँ यह कहकर जुलन ने मा को देखा और दोनों जोड से हस पड़ी जुलन जुम्पा से बोली चलो एक खेल खेलते हैं मैं तुम्हारे मुँमे खाने की कोई चीज रखोंगी तुम्हें आखें बंद करके उसे पहचान न होगा जुलन ने चम्मच में नीवू के रस की कुछ बूने ली और जुम्पा को चखाई खटा नीवू जुम्पा फट से बोली फिर जुलन ने गुड की डली उठाई तो मा बोली प्रेश्ट तेईस पीस कर खिलाओ नहीं तो फट पहचान लोगी जुलन ने थोड़ा सा गुड पीस कर जुम्पा को चखाया तो उसने पहचान लिया इस तरह जुम्पा ने कई चीज़ें पहचानी तली हुई मचली को तो जुम्पा ने बिना चखे ही पहचान लिया तब जूलन बोली अब नाक बन करके पहचानो जूम्पा ने चखा तो वह सोच में पड़ गई कुछ कड़वा सा है, कुछ खटा सा, कुछ नमकीन सा एक चमबच और खिलाओ वह बोली जूलन ने चमबच में करेले की सबजी ली जूम्पा की आँखों की पट्टी खोली और बोली, खाओ जूम्पा भी हस्ते हुए बोली, लो खिलाओ चर्चा करो और लिखो खटी इमली का नाम सुनते ही जूलन के मूँ में पानी आ गया तुमारे मूँ में कब-कब पानी आता है अपनी पसंद की पाँच चीजों के नाम और उनके स्वाद लिखो तुम्हें एक ही तरह का स्वाद पसंद है या अलग-अलग? क्यों? जूलन ने जूम्पा को नीबू के रस की कुछ बूने चखाई क्या कुछ बूनों से स्वाद का पता चल सकता है? अगर तुम्हारी जीब पर सौफ के दाने रखें तो क्या तुम बिना चबाए उसे पहचान पाओगे? कैसे? प्रेश्ट 24 खेल में जूम्पा ने मचली कैसे पहचान ली? वे कौन सी चीजें हैं जो तुम बिना देखे और चखे केवल सुंग कर पहचान सकते हो? क्या तुम्हारे घर पर किसी ने तुम्हें नाक बंद करके दवाई पीने को कहा है? वे ऐसा क्यों कहते होंगे? आख बंद करके स्वाद पहचानो अलग-अलग स्वाद की कुछ चीजें इकठी करो और अपने साथी के साथ जूलन और जुम्पा की तरह खेल-खेलो अपने साथी को चीजें चखाओ और पूछो स्वाद कैसा था? खाने की चीज क्या थी? जीब के कौन से हिसे में स्वाद ज्यादा पता चल रहा था? आगे, पीछे, बाईं या दाईं तरफ? अपने अनुभव के आधार पर जीब के एक चित्र में लिखो कुछ खाने की चीजों को मूँ के किसी और हिसे पर रखो होट, तालू, जीब के नीचे क्या कहीं और भी स्वाद का पता चल आ? प्रिश्ट 25 जीब के अगले हिस्से को किसी साफ कपड़े से प्मोचो ताकि वह सूखा हो जाए अब वहाँ चीनी के कुछ दाने या शक्कर रखो क्या कुछ स्वाद आया? सोचू ऐसा क्यों हुआ होगा? शीशे के सामने खड़े होकर अपनी जीब की सतह को ध्यान से देखो कैसी दिखती है? क्या जीब पर कुछ दाने दाने जैसे दिखते हैं? बताओ अगर कोई हमसे पूछे की कच्चे आवले या खीरे का क्या स्वाद है तो हमें सोचना पड़ेगा? तुम खाने की इन चीजों जैसे टामाटर, प्याज, सौफ, लॉंग, आधी का क्या स्वाद बताओगे? स्वाद बताने के लिए कुछ शब्द ढूड़ो और खुछ से सोच कर बनाओ कुछ चीजें चखने के बाद जुम्पा बोली सी, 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 सोचो उसने क्या खाया होगा? तुम भी इसी तरह कुछ खाने के स्वादों के लिए आवाजें निकालो अपने साथी से कहो कि वह तुम्हारे हाव भाव देख कर अनुमान लगाए कि तुमने क्या खाया होगा? प्रिष्ट 26 चबाकर या चबा-चबाकर खाओ दोनों में अंतर बताओ सब मिलकर कक्षा में ये गति विधी करो ब्रेड या रोटी का टुकडा या पके हुए चावल लो पहले रोटी का टुकडा या कुछ चावल मुह में डालो और तीन-चार बार चबाकर निगल जाओ क्या चबाने से स्वाद में बदलाव आया? अब रोटी का टुकडा या कुछ चावल मुह में डालो और तीस-बत्तिस बार चबाओ क्या देर तक चबाने से स्वाद में बदलाव आया? चर्चा करो घर में लोग तुमें कहते होंगे खाना धीरे-धीरे खाओ ठीक से चबाओ खाना अच्छे से पचेगा सोचो वे ऐसा क्यों कहते होंगे? जब तुम कोई सक्त चीज जैसे अमरूद खाते हो तो उसे मुह में डालने से लेकर निगलने तक कौन से बदलावाते हैं और कैसे? सोचो हमारे मुह में लार क्या काम करती होगी? प्रेश्ट 27 दिल की बात तुम्हें क्या लगता है? शरीर में खाना कहां कहां जाता होगा? खाना जाने का रास्ता अपने मन से बनाओ अपने साथी का चितर भी देखो क्या तुम्हारा चितर और साथी का चितर एक जैसा है या अलग? चर्चा करो क्या तुमने किसी को कहते सुना है? मेरे पेट में चूहे कूद रहे हैं तुम्हें क्या लगता है? भूक लगने पर सचमुच पेट में चूहे कूदते हैं तुम्हें कैसे पता चलता है कि तुम्हें भूग लगी है सच मुझ अगर तुम दो दिन तक कुछ भी ना खाओ तो क्या होगा क्या तुम दो दिन तक पानी के बिना रह सकते हो सोचो जो पानी हम पीते हैं वह कहां जाता होगा एक बच्ची कहती है भूख से तो मेरे सिर में दर्ध हो जाता है बच्चा बोला जब भूख लगती है तो मुझे गुस्सा आता है दूसरा बच्चा बोला जब मैं भूखा होता हूँ तो ठका ठका महसूस करता हूँ एक बच्ची बोली जब मेरी बेहन को भूख लगती है तो वह रोती है कुत्ता बोला मुझे भूख लगती है तो मैं भी रोता हूँ प्रेश्ट 28 नीतु को चढ़ाया गया गुलुकोज नीतु को पूरा दिन लगतार उल्टी होती रही साथ में दस्त भी लग गए थे उफ कुछ भी खाओ या पीओ तो उल्टी उसकी पिताजी ने उसे पानी में नमक और चीनी घोल कर पीने के ले दिया शाम को डॉक्टर के पास जाने के लिए वह बिस्तर से उठी तो चक्कर खाकर गिर पड़ी वे उसे गोद में उठा कर डॉक्टर के पास ले गए डॉक्टर ने नीतु को अस्पताल में भरती होने को कहा ग्लुकोस चढ़ाने के लिए यह सुनकर नीतु सोच में पड़ गई स्कूल में खेल के समय तो टीचर कई बार ग्लुकोस पीने को देती है पर अब ग्लुकोस चढ़ाना क्यों है डॉक्टर आंटी ने उसे कहा खाना और पानी शरीर में ना रुकने की वज़ा से शरीर में कमजोरी आ गई है तुम्हारा पेट खराब है ग्लुकोस चढ़ाने से बिना खाए पिये तुम्हें जल्दी ताकत मिल जाएगी और हिम्मत भी बताओ और चर्चा करो तुम्हें याद होगा कि तुमने चौती कक्षा में नमक चीनी का घोल बनाया था नीतू के पिताजी ने भी उसे यही घोल दिया सोचो उल्टी दस्थ होने पर यह घोल क्यों देते होंगे क्या तुमने कभी ग्लुकोस शब्द सुना है या लिखा हुआ देखा है कहां क्या तुमने कभी ग्लुकोस चखा है उसका सुआत कैसा होता है अपने साथियों को भी बताओ प्रिष्ट 29 क्या तुम्हे या तुमारे घर में कभी किसी को ग्लुकोस चड़ाया गया है कब और क्यों उसके बारे में अपने साथियों को बताओ नीतू की टीचर उसे हौकी खेलते समय बीच बीच में ग्लुकोस पीने को कहती है सोचो वह खेल के दौरान ग्लुकोज क्यों पीती होगी? बताओ नीतु को ग्लुकोज कैसे चड़ाया गया? कहानी खिड़की वाले पेट की सुनो कहानी एक अनोखे पेट की पेट मे था छेद कहानी छेद की मार्टिन नाम का एक फौजी भूल से पेट में लगी गोली हुआ इलाज पर रह गया छेद डौक्टर के लिए बना खेल बातें जानली उसने भेद की सुनो कहानी एक अनोखे पेट की जब चाहें तब उसमें जहांक लें अंदर का सारा हाल भाप लें क्या खाया, क्या चबाया, क्या नहीं पचा, क्या पचाया कर सकते थे वह मीन मेख भी सुनो कहानी एक अनोखे पेट की चीजें जो करती थी गडबड उन्हें डाल कर हाथ जट पट बाहर निकाल सकते थे बदले में नया खाना डाल सकते थे हाँ, डाल भात और सेब भी सुनो कहानी एक अनोखे पेट की खिड़की जैसे छेद वाले पेट की इसके उसके सबके पेट की कहानी यह हमने नहीं गड़ी वर्षों पहले सच्ची थी घटी पड़ो कहानी एक अनोखे पेट की पेट में था छेद कहानी छेद की यह कविता राजेश उत्साही ने लिखी थी प्रिष्ट तीस कहानी पेट में जहांका जाना भेद तुमने कविता में जिस फौजी के बारे में पढ़ा वह सन 1822 में 18 साल का और बहुत तंदुरुस्त था जब वह गोली से जख्मी हुआ तो उसे डॉक्टर बोमॉन्ट के पास ले जाया गया डॉक्टर ने मॉर्टिन की अच्छी तरह से मरम पट्टे की धीरे धीरे उसका जख्म ठीक होने लगा पर पेट का छेद नहीं भरा लगभग देवड साल के बाद डॉक्टरों ने देखा कि मार्टिन की पेट में एक अद्भुत खिडकी सी बन गई थी पेट की चमडी ने बढ़कर छेद को ढख तो लिया था ठीक उसी तरह जैसे एक फुटबॉल का वाशर होता है यानि चमडी की एक तह के ऊपर एक और तहसी बन गई थी निचली तह को दवाने पर छेद में से पेट में जहागा जा सकता था छेद में ट्यूब डाल कर पेट का खाना भी बाहर निकाला जा सकता था अब क्या था? डॉक्टर बोमोंट को मार्टिन का यह अजूबा पेट क्या मिल गया? मानो एक हजाना मिल गया सोच सकते हो कितना समय लगाया होगा उन्होंने इस पेट के साथ प्रयोक करने में? नौ साल इन नौ सालों में मार्टिन कुछ काम भी करते रहे और उनकी शादी भी हुई उस समय तक वैज्ञानिकों को यह मालूम नहीं था कि पेट में पाचन की क्रिया होती कैसे है पेट में जो पाचक रस होते हैं उनका क्या काम होता है? क्या वे पाचन में मदद करते हैं या केवल भोजन को तरल बनाने के लिए ही होते हैं पहले तो उन्होंने यह देखना चाहा कि यदि पेट की पाचक रस को बाहर एक गिलास में निकाल लिया जाए और खाने की कोई चीज जुबो कर उसमें रख दी जाए तो क्या वह पड़ी-पड़ी बच जाएगी इसकी लिए उन्होंने एक प्रयोग किया एक ट्यूब से पेट में से कुछ पाचक रस निकाल लिया फिर दस मिलिमीटर पाचक रस में एक उबली हुई मचली के बीस बारीक टुकडे डाल कर सुबह साड़े आठ बजे रख दिये इस गिलास को उतने ही तापमान में रखा जितना आम तौर पर हमारे पेट के अंदर होता है लगभग 30 डिग्री सेंटिग्रेड दोपहर के दो बजे तक उन्होंने देखा कि मचली के सब टुकडे पूरी तरह से घुल चुके थे फिर उन्होंने इसी तरह कुछ और भोजन पेट के पाचक रस में रखा और वही मार्टिन को खिलाया अलग-अलग भोजन पचने में कितनी देर लगी उसकी तालिका उन्होंने बना ली प्रेश्ट 31 जैसे कच्चा दूद पचने का समय पेट में 2 घंटे 15 मिनट गिलास में 4 घंटे 45 मिनट उबला दूद पेट में पचने का समय 2 घंटे गिलास में पचने का समय चार घंटे पंदरा मिनट पूरी तरह उबला हुआ अंडा पेट में पचने का समय तीन घंटे तीस मिनट गिलास के पाचक रस में आठ घंटे कम उबला अंडा पेट में पचने का समय तीन घंटे गिलास के पाचक रस में 6 घंटे 30 मिनट कच्चा अंडा फेटा हुआ पेट में पचने का समय 2 घंटे गिलास के पाचक रस में 4 घंटे 15 मिनट कच्चा अंडा पेट में पचने का समय 1 घंटा 30 मिनट और गिलास में पचने का समय 4 घंटे कहो, आप क्या सोचते हो? है कुछ फायदा इस पेट का? डॉक्टर बोमॉंट ने मार्टिन के खिर्की वाले पेट के सहारे पाचन के कई रहस्ये खोले उन्होंने तालिका से देखा कि पेट में खाना जल्दी पचता है क्या तुम भी ये देख पाए? जल्दी पचाने के लिए हमारा पेट खाने को खूब घुमाता हिलाता है वे यह भी देख पाए जब मार्टिन दुखी या परेशान होता तो उसका खाना ठीक से नहीं पचता यही नहीं उन्होंने बताया कि हमारे पेट का पाचक रस एसिड यानि अमल की तरह होता है क्या तुमने कभी किसी को कहते सुना है कि पेट में ऐसिडिटी हो गई? खास कर जब ठीक से खाना नहीं खाया हो या पचाया हो उनकी वैज्ञानिक खोज को दुनिया के सभी वैज्ञानिकों निसा रहा फिर कितने ही अन्य प्रयोग दुनिया के कोने कोने में किये गए क्या कहा तुमने? पेट में गोली मार कर? नहीं भाई, बाद में होने वाले ये प्रयोग किसी के पेट में गोली मार कर नहीं किये गए ये प्रयोग दूसरे व्यज्यानिकों ने मशीनों की सहायता से किये तो कहो कैसी लगी मार्टिन के पेट उर्फ तुम्हारे पेट की कहानी ये लेख अनीता रामपाल ने लिखा प्रिष्ट 32 सही खाना और सही सेहत डॉक्टर अपड़ना के पास इलाज के लिए दो बच्चे आए रश्मी और कैलाश दोनु बच्चों से डॉक्टर अपड़ना ने बातचीत की बातचीत से कुछ जानकारी मिली जो हम तुम्हें दे रहे हैं रश्मी पांच साल तीन साल की लगती है हाथ पेर पतले और पेट फूला हुआ अकसर बीमार रहती है थाकान के कारण बहुत बार स्कूल भी नहीं जा पाती खेलने की ताकत भी नहीं होती खाना पूरे दिन में थोड़े से चावल या एक आद रोटी भी मिली तो समझो उस दिन बहुत मिल गया कैलाश साथ साल उम्र से बड़ा है शरीर मोटा और थुल्थुला है पेरों में दर्द रहता है फुर्ती से कोई भी काम नहीं कर पाता बस से स्कूल जाना दिन में कई घंटे टीवी देखना खाना घर का बना खाना उसको पसंद नहीं दाल चावल रोटी सबजी से दूर रहता है बाजार के चिप्स, बर्गर, कोल ड्रिंक बस यही भाता है उसे डॉक्टर ने दोनों का कद और वजन नापा और जाच भी की दोनों बच्चों को कहा कि तुम्हारी बिमारी का एक ही इलाज है सही खाना प्रिष्ट 33 चर्चा करो तुम्हें क्या लगता है रश्मी पूरे दिन में एक ही रोटी क्यों खाती होगी क्या कैलाज को खेल कूद में दिलचस्पी होगी सही खाने से तुम क्या समझते हो तुम्हारे हिसाब से रश्मी और कैलाश का खाना ठीक क्यों नहीं है? लिखो पता करो दादा दादी से पूछो कि जब वे तुम्हारी उमर के थे तब वे एक दिन में क्या-क्या काम करते थे? क्या खाते थे और कितना? अब तुम अपना सोचो तुम जो खाते हो और जो काम करते हो क्या आपके द्वारा की गई चीजें, बातें बड़ो जैसी हैं या उनसे अलग? भर पेट खाना सभी बच्चों का हक एक तरफ है कैलाश जो घर का खाना पसंद नहीं करता और दूसरी तरफ है रश्मी, जिसको पेट भर खाने को मिलता ही नहीं भर पेट खाना सभी बच्चों का अधिकार है हमारे देश में लगभग आदे बच्चे रश्मी जैसे हैं उन्हें ठीक तरह से बढ़ने के लिए जितना खाना चाहिए उतना भी नहीं मिलता यह बच्चे कमजोर रहते हैं और कई बीमारियों के शिकार हो जाते हैं प्रिश्ठ 34 ओडिशा के कालहांडी जिले के बारे में पढ़ो और कक्षा में चर्चा करो सोचो और चर्चा करो क्या तुम किसी ऐसे बच्चे को जानते हो जिसे दिन भर में खाने को कुछ नहीं मिलता उसके क्या क्या कारण हो सकते है क्या तुमने कभी ऐसा गोदाम देखा है जहां बहुत सारा अनाज रखा हो कहां हम क्या समझे जब तुम्हें जुकाम होता है तो खाना बे स्वात क्यों लगता है अगर ऐसा कहा जाए हमारा मूह ही पचाना शुरू कर देता है तो तुम कैसे समझाओगे लिखो सही खाना ना मिले तो बच्चों को क्या-क्या परिशानी हो सकती है 30 साल की गोमती किसी बड़े किसान के खेत में मजदूरी करती है इस मेनत की उसे बहुत कम मजदूरी मिलती है इन पैसों से वह पेट भर अनाज भी नहीं खरीद पाती कई महिने तक तो उसे काम भी नहीं मिलता फिर जंगल के पेड़ों की पत्तियां या जड़ें खा कर काम चलाना पड़ता है इसी के कारण अब गोमती के बच्चे बीमार पड़े हैं गोमती का पती भी कुछ साल पहले भूख के कारण ही गुजर गया था एक तरफ तो काला हांडी में सबसे अधिक चावल पैदा किया जाता है और दूसरे राज्यों में बेचा जाता है दूसरी तरफ काला हांडी के कई गरिव मजदूरों की हालत गोमती जैसी है कई बार तो यह धान गोदामों में पड़ा पड़ा सड़ भी जाता है फिर ऐसी जगह लोग भुकमरी का शिकार क्यों हो रहे हैं चकने से पचने तक अभी आप सुन रहे थे कक्षा पांच की पाठे पुस तक हमारे आसपास का तीसरा पाठ प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिटली भारत